भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने कहा था कि हम हर साल दो करोड़ नौकरी देंगे।
मंदिर के नाम। हम्म।
भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने दो करोड़ नौकरी का वादा भी नहीं पूरा किया। भारतीय जनता पार्टी के शासन व्यवस्था में पूरे देश में जो कल कारखाने थे जीएसटी के नाम पर बंद कर दिया गया, सारे लोग जो है बेरोजगार हो गए। आकर के गांव में वही पचास साल पहले की स्थिति है, जो यहाँ के जो बड़े लोग हैं उनके यहाँ मजदूरी करने के बारे में सोच रहे हैं, यह स्थिति बन चुकी है यहाँ की जनता की। इसलिए भारतीय जनता पार्टी से लोग परेशान हैं। आजमगढ़ की मूलभूत समस्या शिक्षा की है, आजमगढ़ की मूलभूत समस्या स्वास्थ्य की है, आजमगढ़ की मूलभूत समस्या सुरक्षा की है। सबसे ज़्यादा यही समस्या है श्रीमान जी।
पर योगी जी तो कह रहे हैं हम सुरक्षा दे रहे हैं।
योगी जी सुरक्षा क्या देंगे?
हम्म।
यहाँ पे आ, पता नहीं कितनी हत्याएं हो गई हैं, हत्यारे जो है घूम रहे हैं, उनकी गिरफ्तारी तक नहीं हुई, साल साल दो दो साल तक हो गया लेकिन गिरफ्तारी नहीं हो पाई। तो किस तरह से कैसे माना जाए कि जो है कि इनका शासन व्यवस्था सही है?
वो कह रहे हैं बुलडोजर चला रहे हैं हम यहाँ पर।
बुलडोजर चला रहे हैं, बुलडोजर तो वो अपने जिस हिसाब से उनका व्यक्तिगत, जैसे किसी से उनका वो है दिक्कत है, व्यक्तिगत समस्या है, उसको एक तरफा जो है बुलडोजर चलवा रहे हैं। सामान्य रूप से देखा जाए तो पूरे देश में बहुत से लोग जो हैं कि ऐसे गुंडे हैं, माफिया हैं, जो है कि कतली हैं, लेकिन उनके ऊपर बुलडोजर नहीं चलाया जा रहा है। एक तरफा सिर्फ किसी विशेष व्यक्ति को, किसी विशेष पार्टी के लोगों पर जो है बुलडोजर चलवाया जा रहा है, इसलिए उनका जो है कि सामान्य नजरिया देखा नहीं जा रहा है। श्रीमान जी, मेरा नाम राजेश भारती है, मैं सदर जिला पंचायत प्रतिनिधि हूँ, सुल्तानीपुर मऊ से मैं हूँ जी।
हम्म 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 हम्म। सर क्या है माहौल आजमगढ़ का?
आजमगढ़ का माहौल बहुत अच्छा है श्रीमान जी।
हम्म
bahujan samaj party हर सीटों पर लगभग हमको लगता है कि सफलता प्राप्त कर पाएगी जी।
हम्म हम्म। सर अखिलेश यादव जी यहाँ से सांसद हैं, कितना विकास किया है उन्होंने, कितना काम किया है?
अखिलेश यादव जी का यहाँ पे काम जो है, जो जैसे एक चीफ मिनिस्टर हैं और चीफ मिनिस्टर के हिसाब से जो काम होना चाहिए वो काम नहीं दिखता है।
हम्म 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 हम्म।
ज, समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं और चीफ मिनिस्टर रहे हैं, और जब एक चीफ मिनिस्टर का जो संसदीय क्षेत्र होता है उस क्षेत्र में जो विकास की उम्मीद जनता यहाँ समय समझती है कि हमारे जो चीफ हैं, जो चीफ मिनिस्टर हैं, हम उस संसदीय क्षेत्र के हम लोग हैं, हमारे क्षेत्र का बहुत अच्छा विकास होगा।
समाजवादी के राष्ट्रीय अध्यक्ष भी हैं वो। हम्म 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 हम्म
लेकिन जिस हिसाब से, जिस उम्मीद से, जिस आशा से लोगों ने वोट दिया था माननीय अखिलेश यादव जी को, वह विकास आजमगढ़ जिले में नहीं हो पाया।
हम्म। कल बहन जी की जनसभा होनी है, कितना प्रभाव डालेगी इस मंडल में सर?
हम बता दें श्रीमान जी, बहन जी आएंगी पूरे मंडल में जहाँ तक ये मंडल हमारा है, मंडल से बाहर भी बहन जी के आने के बाद जिस हिसाब से यहाँ उत्साह भरा हुआ है पूरी जनता में, मुझे लगता है कि यहाँ पूरा ये जगह तो मिलेगी नहीं।
हम्म। हम्म। हम्म।
यहाँ पे बहन जी के आने के बाद भीड़ इतनी इकट्ठा हो जाएगी कि यहाँ पे जगह नहीं मिलेगी। जी
सर राजनीतिक समीकरण अगर देखा जाए तो यहाँ सपा और बसपा की टक्कर रही है, बीजेपी भी है अब, तो बीजेपी की स्थिति क्या रहेगी इस चुनाव में सर?
जी जी। बीजेपी की श्रीमान जी आप जानते हैं बीजेपी पाँच साल जो है बहुमत के साथ यहाँ पे रही है और जिस जिसका भी शासन होता है, सामान्य रूप से आप जानते होंगे, आप पत्रकार हैं, जिसका शासन होता है कहीं ना कहीं उसका बहुत ज़्यादा विरोध होता है, लेकिन काम करने के बाद ही विरोध होता है, लेकिन इन्होंने तो काम भी नहीं किया।
हम्म। हम्म। हम्म।
यहाँ पे भारतीय जनता पार्टी की जो व्यवस्था रही है, जैसे उन्होंने का, काला धन वापस लाने का बात किया, भारतीय जनता पार्टी ने वादा किया कि हम राम मंदिर बनाएंगे, अगर सही मामले में जाके पता किया जाए तो राम मंदिर भी नहीं बना।
हम्म। हम्म।
अगर उन्होंने कहा है कि राम मंदिर बनेगा तो राम मंदिर भी, जितनी भी सीटें हैं आपके आजमगढ़ जिले में हर सीटों पर बीएसपी मजबूत है, मजबूती के साथ जो है बीएसपी लड़ रही है। इस बार मुझे लगता है कि वास्तव में बहन जी जो कहती हैं कि 2007 की तरह जैसे सीटें निकली थी, उसी तरह से इस बार भी जो है हर जगह से 2007 की तरह चौंकाने वाले आंकड़े आएंगे।
हम्म। मतलब चौंकाने वाले आंकड़े आएंगे दस तारीख को। हम्म।
जी जी।
लेकिन सर मीडिया तो बड़ा कम आंक रहा आप लोगों को।
मीडिया तो हमेशा हम हमको कम आंकता है, आज नहीं श्रीमान जी। चौरासी के बाद माननीय कांशी राम साहब जिस तरह से आंदोलन छेड़ा था, उनके आंदोलन छेड़ने के बाद जब जब यहाँ तक कि आ, मीडिया के लोगों से कांशी राम साहब नाराज भी थे, क्योंकि वो सही चीज़ नहीं दर्शाते हैं।
हम्म। हम्म।
इस नाते जो है उन्होंने कहा था, जबकि मीडिया दिखाती है कुछ कि इतनी सीटें आएंगी, इनका कोई स्थान नहीं है, ये सरकार नहीं बना पाएंगे, ये बहुमत में नहीं आएंगे, लेकिन नतीजा उनके अलग चौंकाने वाला हो जाता है।
सर लगातार पूर्वांचल की तरफ जिस तरह बहन जी की अब जनसभाएं हो रही है उनमें भीड़ बड़ी तादाद में आ रही है, क्या वो परिवर्तन कर पाएगी या भीड़ ही बन के रह जाएगी वो भीड़?
जी। bahujan samaj party की भीड़ हमेशा जो है श्रीमान जी, गरीबों गरीब जो है अपना पैसा रुपया लगा करके भीड़ इकट्ठा करते हैं। ऐसा नहीं कि कोई डिग्री कॉलेज से कोई जो है कि अपना संस्था कोई चला रहा है, उनको लड़कों को ला करके यहाँ भर दे, पैसा रुपया खर्च करके भर दे। bahujan samaj party गरीबों की पार्टी है और गरीब अपना पैसा, माताएं बहनें जो है खून पसीना की जो पैसा रखी रहती है, मजदूरी जो पैसा रखी रहती है, उस मजदूरी के पैसा से जो है बहन जी को देखने के लिए आती है, बहन जी की बात को सुनने के लिए आती है और भीड़ इकट्ठा करती है और वह वोट मांगती हैं और विनती करती हैं कि बहन जी जो है कि पांचवी बार इस बार मुख्यमंत्री बन जाएं।
जाति धर्म चलेगा इस बार क्या?
इस बार जाति धर्म जो है श्रीमान जी, जाति धर्म नहीं चलेगा। सारे लोग बहन कुमारी मायावती के लॉ एंड आर्डर को देख करके, उनके प्रशासन को देख करके हर समाज हर तबका का लोग जो है bahujan samaj party की मुखिया मायावती को इस बार वोट करेगा और बहन जी पांचवी बार मुख्यमंत्री बनेंगे।
जी। आप यूथ है, नौकरी वोकरी मिली सरकार में?
नहीं सर।
नहीं सर, कुछ नहीं मिला।
नहीं सर।
नौकरी नहीं मिली?
नहीं नहीं सर।
नहीं सर।
और हाँ हाँ
सर
सब बेरोजगार बैठे हैं।
हम्म
करीबन तीन साल से आरआरबी की एनटीपीसी की नौकरी थी, उसमें वैकेंसी वैकेंसी को तीन साल से वैकेंसी पूरी नहीं हुई।
हम्म। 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 हम्म।
उसमें हम लोग परेशान हो गए हैं।
हम्म।
अभी आर्मी की भर्ती है उसकी भी नहीं हो पा रही है, नहीं मिल पा रही है, परेशान हो गए हैं इस सरकार में।
हम्म। हम्म, मतलब नौकरियां नहीं मिल रही। हम्म। हम्म। चलिए ठीक है, देखिए हाँ, हम्म।
बेरोजगारी से बेरो, बे, बेरोजगारी से परेशान हो गए हैं और नौकरी से भी नहीं मिले
कानून व्यवस्था भी सही
हम्म।
खा
नहीं है सर, दलितों को देखकर
हम्म। हम्म।
दलितों के पूरा दबाया जा रहा है इसमें।
अत्याचार किया जाता है।
पूरा दबाया जा रहा है।
हाँ,
हम्म।
अखिलेश यहाँ विकास अभी कुछ नहीं किए हैं, यहाँ पर हैं बाकी विकास अभी कुछ नहीं हुआ है। जो भी यहाँ होता है बहन जी की हैं और वही सब चल रहा है। और यहाँ पे मोदी जी भी योगी जी से भी सभी लोग अभी परेशान हैं, पूरा गेहूँ वहूँ सब चल रहा रहे हैं। अभी आप लोग आए होंगे रास्ते में खुद ही देख कर आए होंगे, सभी लोग इधर परेशान हैं।
चलिए ठीक है,
सभी लोग चाहते हैं बहन जी आए यहाँ पर।
अच्छा, ये बाढ़ग्रस्त क्षेत्र है, ये जो इलाका है, कुछ सरकारी सुविधाएं मिलती हैं बाढ़ के दौरान?
चलिए ठीक है।
कुछ नहीं मिलता है, कुछ नहीं मिलता है, सभी लोग परेशान रहते हैं।
कुछ नहीं मिलता है, कुछ नहीं।
अच्छा।
अभी यहाँ कोई व्यवस्था नहीं मिलती है,
और सर यहाँ भीड़ जो होने वाली है, यहाँ पे जितने भी कार्यकर्ता आएंगे अपने यहाँ से, यहाँ कोई किसी को पैसे देकर नहीं बुला रहा है, सभी लोग अपने पैसे
हम्म। हम्म। हम्म।
सभी लोग अपने से आते हैं।
लगाकर, हम लोग, हम, हम लोग को जिला मऊ पड़ता है, लेकिन वहाँ से अपना पैसा लगाकर, अपना तेल पानी लगाकर इतना दूर बहन जी को सुनने के लिए हम लोग आए हैं।
हम्म। हाँ चलिए आ रहे सर, ठीक है, धन्यवाद।